शुरू करते हैं। दोस्तों, आज की इस video में मैं हम ऑथर Nepolian hill की बुक जिसका नाम है law of success in 16 lessons पर बात करेंगे। दोस्तों, Nepolian hill एक नेपोन Nepolian hill एक अमेरिकन ऑथर थे जिन्होंने 20 साल तक सारे सेल्फ मेड billionaire को study किया और यह किताब लिखी। तो चलिए दोस्तों, बात करते हैं कि वो कौन से 16 लेसन्स हैं जिन्हें सेल्फ मेड billionaire अपने जीवन में इस्तेमाल करके जिसका इस्तेमाल करते हैं, जिसका इस्तेमाल करके हम भी अमीर बन सकते हैं। तो शुरू करते हैं। नंबर वन, ऑथर कहते हैं हमारे पास डेफिनेट डिफिनिट chief aim होना चाहिए। दोस्तों, अब आप पूछोगे कि इसका क्या मतलब है, तो दोस्तों इसका मतलब ये है कि जो एफर्ट यानी मेहनत हम अपनी रोज़ के जीवन में बर्बाद करते हैं, ऑथर के मुताबिक हम हमें अपने एफर्ट को हमें अपने एफर्ट को अपने सिर्फ एम के तरफ लगाना चाहिए। तो दोस्तों, Nepolian hill ने कहा है यदि हम अपने कुछ गोल्स डिसाइड करते हैं, सपोज़ मैं मान लिया मैं डॉक्टर बनना चाहता हूँ, तो हम लोग रोज़ अपनी ज़िंदगी में अलग अलग जो छोटे छोटे काम होते हैं वो करके टाइम पास करते रहते हैं। लेकिन दोस्तों, यदि अगर मैं डॉक्टर बनना चाहता हूँ, अगर मेरे अंदर एक ख्याल है कि मैं डॉक्टर बनना चाहता हूँ, तो दोस्तों अगर मैं दिन रात सिर्फ डॉक्टर बनने की ही तैयारी करूँ तो अवश्य एक दिन ज़रूर डॉक्टर बन जाऊँगा। दोस्तों, उनका सेकंड लॉ कहता है सेल्फ कॉन्फिडेंस हमारे अंदर होना चाहिए। दोस्तों, अब ऑथर कहते हैं कि गरीबी, स्वास्थ्य का डर, क्रिटिसिज्म का डर, fear of loss of something, fear of death, ये सिक्स इंसान के लिए एक ऐसे श्राप हैं, इन पर हमें विजय प्राप्त करना चाहिए। दोस्तों, यदि हम इन पर विजय प्राप्त नहीं करते, अगर हम पे खुद पे विश्वास नहीं, अगर हम सेल्फ कॉन्फिडेंस नहीं है, तो दोस्तों Nepolian hill कहते हैं हम अपने लाइफ में सक्सेसफुल नहीं हो सकते। तो दोस्तों, Nepolian hill का ये मतलब है कि हम पे खुद पे विश्वास रहना चाहिए। नंबर थर्ड, तीसरा लॉ ये कहता है habit of saving. Nepolian Hill यानी कि ऑथर कहते हैं हमें पैसे सेव करना चाहिए। अब आप पूछोगे कि यह तो सब लोग सोचते हैं, तो दोस्तों ऑथर का मतलब है कि सेव पैसे को हमें एसेट्स में कन्वर्ट करना चाहिए। एसेट्स, अब दोस्तों आप पूछेंगे ये एसेट्स के एसेट्स क्या हैं, तो दोस्तों एसेट्स वो चीज़ है जो हमें एक बार ख़रीदने के बाद पैसा दिलाती है, जैसे प्रॉपर्टी, कोई शॉप। यदि हम कोई शॉप ख़रीदते हैं और उसे भाड़े पे किसी और को देते हैं तो दोस्तों वो हमें फ्री में पैसा देती रहेगी, हर महीने हमारे खाते में फ्री में पैसे आते रहेंगे। तो ऑथर का मतलब ये है हमें सेट एसेट्स बनाने चाहिए। फोर्थ, initiative leadership हमारे अंदर होना चाहिए। ऑथर के मुताबिक दोस्तों, ऑथर कहते हैं जो जो फील्ड तु, तुम चुने हो उस फील्ड में लीडर होना बहुत ही ज़रूरी है, तो तो ही हम सक्सेसफुल बन सक बन सकते हैं। दोस्तों, पांचवा लॉ कहता है हमारे अंदर imagination की कैपेबिलिटी होनी चाहिए। तो दोस्तों, यदि हमारे अंदर imagination की कैपेबिलिटी होगी तो तो हम अपने बिजनेस में नए आइडियाज़ ला सकते हैं और अपने बिजनेस को ग्रो कर सकते हैं। नेपोलियन हिल जो कहते हैं कि अगर हमारे पास imagination का पावर रहेगा तो दोस्तों हम लोग इमेजिन करके नई नई कड़ियाँ जोड़ के हम एक नया आइडिया बना सकते हैं। उस नए आइडिया से यदि हम <coughs> चाहें तो अपने बिजनेस में लगा के हम उसको ग्रो कर सकते हैं। तो दोस्तों, ऐसे हम ज़्यादा सक्सेसफुल बन सकते हैं। दोस्तों, छठवां लॉ यह है इथुस Enthusiasm. दोस्तों, अब आप पूछोगे ये Enthusiasm क्या होता है? तो दोस्तों, इसका अर्थ ये है जिस व्यक्ति के भी जिस व्यक्ति के कांटेक्ट में जो भी आता हो आते हो उनका इंटरेस्ट आपके प्लान में हो। यदि कोई व्यक्ति मुझसे जुड़ा और वो पूछा कि भाई तुम क्या करते हो, तो दोस्तों अगर वो इंटरेस्टेड होगा तो ही हमारे आइडियाज़ को फॉलो कर सकता है और हमारे कदमों पे चल सकता है। तो दोस्तों, ऑथर के मुताबिक हमारे अंदर Enthusiasm का भी गुण होना चाहिए। सातवां लॉ कहता है self control, हमारे ऊपर self control रहना चाहिए। दोस्तों, यदि हमारे ऊपर हम हम यदि self control रखते हैं तो यह हमें मदद करेगा सही डायरेक्शन में बढ़ने के लिए। दोस्तों, अगर हम सक्सेसफुल बनना चाहते हैं तो सही डायरेक्शन बहुत ही आवश्यक है। यदि हम सही डायरेक्शन में एफर्ट नहीं डालेंगे तो हम सक्सेसफुल नहीं बन सकते। दोस्तों, आठवीं हैबिट ये कहती है habit of doing more than paid for. Author का इसका मतलब हम कैसे, इसका मतलब ये है कि हम कैसे लॉ ऑफ इंक्रीजिंग रिटर्न्स का फ़ायदा उठा उठा सकते हैं। तो दोस्तों, ऑथर मत ऑथर का मतलब है कि अमीर लोग कैसे दूसरों से काम करवा लेते हैं जिससे उनके उनको ज़्यादा फ़ायदा होता है और वे काम भी नहीं करते। दोस्तों, ऑथर का मतलब ये है कि कैसे, दोस्तों ऑथर का मतलब है कि यदि हम कोई शॉप लेते हैं, आ, कोई व्यक्ति सक्सेसफुल इंसान बहुत सारे शॉप खरीदता है और वो भाड़े पे दे देता है और वो दूसरे का आ, दूसरे को उस काम पे रख लेता है और उसको इसका पगार देता है, बाकी सब प्रॉफिट वो खुद रखता है। ऐसे ही अगर हमारा खुद का कंपनी है तो वो बहुत सारे इंजीनियर्स हो गए या फिर मैनेजर्स हो गए, उसको उनको सबको हायर करके वो अपना खुद की कंपनी स्टार्ट करता है। तो दोस्तों उन सबको इस काम के लिए वो पे करता है, लेकिन जो जितना भी प्रॉफिट होता है वो सब तो वो जो कंपनी जिसका रहेगा वही लेगा ना दोस्तों। तो दोस्तों, सक्सेसफुल इंसान ऐसा करते हैं, कम पैसे देकर वो ज़्यादा प्रॉफिट लेते हैं और वो खुद भी काम नहीं करते। दोस्तों, नवा नवा रूल कहता है pleasing personality हमारे अंदर होनी चाहिए। दोस्तों, ऑथर कहते हैं कि आक ऑथर कहते हैं कि ये हमें बड़ी बड़ी मुश्किलों को हल करने में सहायता करेगा। अब आप पूछेंगे pleasing personality का मतलब क्या है? तो दोस्तों pleasing personality का मतलब यह है कि आकर्षक व्यक्तित्व, जो व्यक्तित्व जिसका व्यक्तित्व आकर्षक आकर्षक होता है उससे लोग बहुत जल्दी जुड़ते हैं। तो दोस्तों आ, आगे के लॉ अगले video में हम बात करेंगे। यदि यह video आपको पसंद आया है
कमेंट कीजिए अगला video किस टॉपिक पे हो और प्लीज़ इस video को शेयर कीजिए। यदि आपको लगता है यह video आपके फैमिली या फिर कोई फ्रेंड्स को हेल्प कर सकती है तो उनसे शेयर ज़रूर करें। ये हमारे चैनल पे आप नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thank you दोस्तों, मिलते हैं अगले video में। चलिए।